क्या आपने कभी motichoor ke laddu घर पर बनाए हैं? अगर नहीं बनाए हैं तो चलिए बनाते हैं। बहुत ही आसान है, बिल्कुल हलवाई जैसे लड्डू हम घर पर बना लेंगे और जब आप इनको खाएंगे या किसी को भी खिलाएंगे ना तो उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने घर पर बनाए हैं, क्योंकि इनका जो टेस्ट है ना और ये देखने में भी एकदम मार्केट के लड्डू जैसे लगेंगे, जैसे हलवाई ने बनाए हों। बहुत ही आसान recipe है, आप वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको अच्छे से समझ आएगा और आप इन लड्डुओं को बहुत ही आसानी से घर पर बना लेंगे। हरे कृष्णा फ्रेंड्स, स्वागत है आपका mitaksh mom and recipe में। और ये motichoor ke laddu या boondi ke laddu अगर आपको पसंद आए ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की इजी और बहुत ही टेस्टी रेसिपीज़ के लिए। तो चलिए बनाते हैं boondi ke laddu. तो इन लड्डुओं को बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना है एक कप बेसन, क्योंकि बूंदी बेसन से ही बनती है तो सबसे पहले एक कप बेसन लेना है और इसे एक मिक्सिंग बाउल में डाल लेना है और उसके बाद इसे छान कर लेना है ताकि इसमें ना थोड़े भी लम्स या फिर जैसे कभी दाल के दाने रह जाते हैं ना वो ना रहें। और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाना है और इसे मिक्स करते जाना है। इसमें ना तो चीनी, ना गुड़, ना नमक, कुछ नहीं डालना है, केवल बेसन और पानी ही हमें यूज़ करना है। तो बेसन में हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि हमें जैसा बैटर बनाना, जैसा घोल बनाना है वो परफेक्ट बने। एक साथ पानी डाल देंगे तो पतला हो जाएगा, है ना, इसीलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। तो घोल बनाते समय हमें ध्यान रखना है, क्योंकि जब हम बूंदी बनाएंगे तो हमारे घोल पर ही डिपेंड करती है कि कैसी बूंदी बनेगी। तो उसके लिए बहुत ही सावधानी से और बहुत ही अच्छे से हमें इसका घोल बनाना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाना है और इस तरह से मिक्स करते जाना है। और अगर आपके पास बूंदी बनाने का जो झारा होता है ना वो है तो बहुत ही अच्छा है, उससे आपकी बूंदी एकदम परफेक्ट बन जाएगी। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप क्या करेंगे वो भी मैं आपको आगे बताती हूँ। तो उसके लिए हमने बूंदी बनाने का जो बैटर है वो बना लिया है। बूंदी बनाने का बैटर भी डिपेंड करता है कि जिससे हम बूंदी बनाने वाले हैं उसमें जो छेद हैं या होल है ना वो उन उनका साइज़ क्या है। जो बहुत कम साइज़ के होते हैं उनके लिए पतला बैटर चाहिए, जो थोड़ा सा बड़े होते हैं उनके लिए गाढ़ा। तो यहाँ मेरे पास ये सोन पापड़ी का डिब्बा था, उस पर मैंने जो बड़ी वाली सूजी आती है ना सिलाई करने वाली, उससे होल कर लिए हैं। अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं इससे बूंदी निकल रही है क्या। अगर नहीं निकल रही है ना तो थोड़ा सा पानी डालेंगे और इस घोल को पतला कर लेंगे। आप भी इसी तरह कर सकते हैं। अगर झारे से बना रहे हैं तो भी पहले आप जब घोल बना रहे हैं तभी चेक कर लें, थोड़ा सा बेसन डालकर, तो आपको पता चल जाएगा कि हमारी बूंदी निकल रही है, अच्छे से बनेगी या नहीं। तो ये देखिए ये अच्छे से निकल रही है, मतलब हमारी बूंदी बहुत ही अच्छे से बन जाएगी। तो हमारा घोल एकदम परफेक्ट बन गया है। तब हम इसे रख देंगे साइड में और आप भी इस तरह से जुगाड़ वाला झारा बना सकते हैं घर पे।
बस अब हमें क्या करना है, तेल गरम करना है कढ़ाई में। तो तेल बहुत ज़्यादा गरम करना है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं कि उससे धुआँ निकलने लगे, लेकिन हाँ बहुत कम भी नहीं हो। और जब हम इसमें बूंदी डालें ना तो ये फटाफट तैर कर ऊपर आ जाए, फटाफट जैसे ही बूंदी जाए तेल में और वापस तैर कर आ जाए, इतना तेल गरम होना चाहिए। और इस तरह से हम बूंदी डालते जाएंगे, इस डिब्बे को हिलाते जाएंगे तो हमारी जो बूंदी है वो परफेक्ट बनती जाएगी। अब इसमें थोड़ा बड़ी और थोड़ा छोटी बूंदी इसलिए बन रही है क्योंकि जो होल है ना वो कोई बड़े कोई छोटे हैं। मार्केट का जो झारा होता है वो एकदम परफेक्ट होता है तो उसमें से बूंदी भी बहुत ही परफेक्ट निकलती है, लेकिन जुगाड़ वाले सामान से जुगाड़ जैसा ही काम होता है, तो इसीलिए ना इससे इस तरह की बूंदी निकल रही है। लेकिन उसका भी हमारे पास सोल्यूशन है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो इस तरह से बूंदी हम जैसे झारे से ऐसे झाड़ लेंगे और उसके बाद तुरंत ही इसको निकाल लेंगे। बहुत देर तक इसको नहीं इसमें रखना है तेल में, क्योंकि जैसे ही तैर कर ऊपर आएगी ये फटाफट से सिक जाएगी। तो हम इसे इस तरह से निकाल लेंगे और आप कोई भी न्यूज़पेपर या कोई भी पेपर में इसको बिछा कर रखें ताकि इसका जो तेल है ना बहुत ज़्यादा है वो निकल जाए। तो इसी तरह से हम सारी बूंदी बनाकर रेडी कर लेंगे। देख रहे हैं ना कितनी आसानी से बूंदी बन रही है। बस ये है कि डिब्बा छोटा है तो बूंदी थोड़ा देर लग रहा है बनने में, और अगर झारा होता वो बड़ा रहता है तो उससे बूंदी थोड़ा जल्दी बन जाती है। बस इतना ही डिफरेंस है, बाकी कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आप बनाएंगे तो। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। बस थोड़ा बेसन लीजिएगा अगर आपको लग रहा है तो। इतने बेसन से हमारे मतलब 700-800 ग्राम लड्डू बनकर रेडी हो जाएंगे। मतलब एक किलो से 2-3 लड्डू ही कम होंगे, इतने लड्डू बन जाएंगे। तो बस इसी तरह से हमने सारी बूंदी बना ली है। अब देखिए ये बूंदी एकदम फाइन है ना, क्योंकि हमने इसमें से जो बड़ी बूंदी थी ना वो अलग कर दी है, छोटी-छोटी बूंदी बस निकाल ली है। तो देखिए एकदम परफेक्ट बूंदी बनकर रेडी हो गई है। अब हम बना लें इसकी चाशनी। तो एक कप चीनी लेना है, जितना हमने बेसन लिया था उतनी चीनी और उसका आधा पानी। बहुत ही परफेक्ट मेज़रमेंट है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। एक कप चीनी और आधा कप पानी लेना है और इसे रख देना है उबलने के लिए। गैस का फ्लेम कैसा भी रखेंगे चलेगा, बस चीनी घुल जानी चाहिए और इसमें उबाल आ जाए। ये देखिए चीनी में बहुत ही अच्छे से उबाल आ गई है। चीनी थोड़ा चिपचिपी हो जाए इतना हमें इसे उबालना है। आप इसे हाथ से छू कर देखेंगे ना, ये उंगलियों से चिपचिपी लगने लगे तो समझ जाइए कि चीनी बन गई है। अब गैस का फ्लेम एकदम लो कर दें और इसमें फूड कलर ऐड कर दें। अगर आपको बूंदी के जो लड्डू है ना वो एकदम हलवाई की दुकान जैसे बनाने हैं तो फूड कलर ऐड कर दें, नहीं तो बिना फूड कलर के भी लड्डू टेस्टी ही बनेंगे। तो उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे बूंदी और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे और बूंदी डालकर इसे हम पकाएंगे। मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे इसे एक से दो मिनट तक। तो इससे क्या होगा, हमारी जो बूंदी है ना वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। जब तक हमें इसे पकाना है दो मिनट लगे, तीन मिनट लगे, जब तक कि आप बूंदी को जब छू कर देखो ना, वो एकदम सॉफ्ट हो गई हो, इतना हमें इसे पकाना है। बस लगातार चलाते जाएंगे तो ये चाशनी को ऑब्ज़र्व कर लेगी बूंदी और एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। देखिए जब बूंदी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, बूंदी को नीचे रखेंगे और लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि ये ठंडी ना हो जाए। जब ये एकदम ठंडी हो जाएगी, आप इसे इसे ऐसे ही छोड़ दें। जब ये ठंडी हो जाए तो हाथ में थोड़ा सा पानी लगाएं और इस तरह से हाथ से मसल लें, थोड़ा सा, बस बहुत ज़्यादा नहीं मसलना है, थोड़ा सा मसल लेंगे ना तो हमें लड्डू बनाने में बहुत ही आसानी होगी। तो इस तरह से मसल लेंगे इसे और अगर अपनी पसंद के इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल दें, अगर डालना है तो, नहीं तो बिना ड्राई फ्रूट्स के बना लें या मगज़ डाल दें जो मार्केट के लड्डू में पड़े रहते हैं। तो उसके बाद हाथ में थोड़ा सा पानी लगाएं और इस तरह से ज़ोर से दबाएं, हमारे एकदम परफेक्ट लड्डू बनकर रेडी हो जाएंगे। बहुत ही आसानी से लड्डू बन जाएंगे, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए इस तरह से हम हाथ से दबाते हुए गोल गोल लड्डू बनाकर रेडी कर लेंगे। लड्डू बनाते समय मुझे याद आ रहा था कि जब हम लोग छोटे थे ना और छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त में स्कूल जाते थे तो ये दो लड्डू पैकेट में मिलते थे, है ना, और वो देखकर बहुत ही खुश होते थे, है ना। तो इसी तरह आज हमने लड्डू घर पर बनाए हैं, बिल्कुल वैसे ही बने हैं जैसे मार्केट में मिलते हैं। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा। मैंने थोड़ा सा इसमें चांदी वर्क लगाया है, बिना चांदी वर्क के ये ज़्यादा अच्छे लग रहे थे लेकिन। तो ये देखिए आप इसे रख दीजिए, थोड़ी देर बाद एक घंटे बाद ये एकदम सेट हो जाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें।